हेलो फ्रेंड्स, मैं Vinay Nirbheek. फ्रेंड्स, आपका फिर से मेरे चैनल पर स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसे कि मैं बोला था पिछले क्लास में, एक नेक्स्ट क्लास जो होगा काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला। जी हाँ फ्रेंड्स, अब तक का सबसे इंपॉर्टेंट क्लास है। आप भले पिछले क्लास नहीं देखे पर ये आपको देखना होगा। अभी तक क्या था, मैं छोटे छोटे वीडियोज़ लाता था, तीन मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट यही लाता था। ये वीडियो आपका थोड़ा बड़ा होने वाला है, लेकिन एक ही टॉपिक इसमें, ये टॉपिक ही ऑलरेडी बड़ा है फ्रेंड्स, इसलिए इसका टाइम अधिक लगेगा। उसमें मैं दो दो टॉपिक कवर कर लेता तभी नहीं हो पाता था, छोटे छोटे टॉपिक थे। ये टॉपिक बड़ा है फ्रेंड्स, तो अब टाइम न लेते हुए आज का टॉपिक हम स्टार्ट करें। देख रहे हैं आज का हमारा क्या टॉपिक है, भारत में पंचायती राज का विकास। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है फ्रेंड्स, ठीक है। तो इस पर एक लाइन हम देखते हैं इसका क्या मतलब निकलता है, फिर इसका पीडीएफ आपको WhatsApp group में मिल ही जाएगा। जो लोग ज्वाइन नहीं किए हैं वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के इस वीडियो के वहाँ से लिंक पर क्लिक करके ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। आज का स्टार्ट करते हैं। तो महात्मा गांधी जी का कथन है कि यदि गांव नष्ट होते हैं तो भारत नष्ट हो जाएगा। यानी इसका मतलब ये है कि भारत जानते हैं, भारत में सबसे अधिक गांव ही है, शहर बहुत कम है, यानी ग्राम प्रधान देश हमारा भारत है, ठीक है। और हम लोग पढ़ भी रहे हैं ग्रामीण विकास। तो महात्मा गांधी जी का क्या कथन है, यदि गाँव नष्ट होते हैं तो भारत नष्ट हो जाएगा, यानी भारत को बचाने के लिए गाँव को बचाना चाहिए हर हाल में, ठीक है। ये याद भी होना चाहिए, पूछ सकता है कभी भी एग्जाम में, यदि गाँव नष्ट होते हैं तो भारत नष्ट हो जाएगा, किसका कथन है, तो महात्मा गांधी जी का कथन है, ठीक है, आपको याद होना चाहिए। फिर नेक्स्ट क्या, स्वतंत्रता के पूर्व लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ बयासी में जो प्रस्ताव जारी किया वह भारत स्थानीय स्वशासन के नवीन दर्शन का प्रतिपादन करता है। लॉर्ड रिपन के इस प्रस्ताव को स्थानीय स्वायत्त शासन का मैग्ना कार्टा भी कहा जाता है। तो ये पूछ लिया जाता है कभी कभी एग्जाम में कि स्थानीय स्वायत्त शासन का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है, तो किसे कहा जाता है फ्रेंड्स, जो लॉर्ड रिपन ने अठारह सौ बयासी में प्रस्ताव जारी किया था स्थानीय स्वशासन वाला, उसको क्या कहते हैं, स्थानीय स्वायत्त शासन का मैग्ना कार्टा। यानी इस प्रस्ताव को मैग्ना कार्टा भी कहते हैं। आपको याद रहना चाहिए, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, इस बार लेखपाल एग्जाम में पूछा जा सकता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखते हैं, वर्ष उन्नीस सौ बावन में प्रारंभ सामुदायिक विकास कार्यक्रम के संचालन हेतु केंद्रीय मंत्रिमंडल में सामुदायिक विकास मंत्रालय की स्थापना की गई। इस मंत्रालय के प्रथम मंत्री श्री एस के डे थे, ठीक है। तो अब पूछा जा सकता है, यहाँ से क्या क्वेश्चन बन सकता है फ्रेंड्स कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम की स्थापना कब हुई थी, या ये इसकी शुरुआत कब हुई थी। कार्यक्रम तो स्थापना होगा नहीं, शुरुआत ही होगा, स्थापना किसी बिल्डिंग का होता है, ठीक है। तो सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी, इसका प्रारंभ कब हुआ था, तो उन्नीस सौ बावन में। किसके द्वारा हुआ था फ्रेंड्स, ये देख लेते हैं। इसके संचालन हेतु मतलब किसकी स्थापना की गई थी, तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसकी संचालन किया था। और इसके लिए कौन सा मंत्रालय की स्थापना हुई, सामुदायिक विकास मंत्रालय। यानी कि हम कह सकते हैं कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ बावन में हुई थी, जिसकी शुरुआत केंद्रीय मंत्रिमंडल ने किया था, ठीक है। और केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसके लिए एक विभाग या एक मंत्रालय की स्थापना किया, उसका क्या नाम है, सामुदायिक विकास मंत्रालय। और इस मंत्रालय के प्रथम मंत्री कौन थे, श्री एस के डे थे, ठीक है। तो आपको याद होना चाहिए सामुदायिक विकास मंत्रालय के प्रथम मंत्री श्री एस के डे थे, ठीक है। तो आपको ये बात याद होनी चाहिए फ्रेंड्स, क्योंकि इसमें देखिए एक ही लाइन में चार चार क्वेश्चन बन जा रहे हैं कि सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई थी, किस सन में हुई थी, उन्नीस सौ बावन में। सामुदायिक विकास कार्यक्रम के संचालन के द्वारा मान लीजिए कि किस विभाग की स्थापना की गई के संचालन के लिए, तो सामुदायिक विकास मंत्रालय की। किसके द्वारा इसकी स्थापना हुई, किसके द्वारा इसकी शुरुआत हुई, तो केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा। इस मंत्रालय के प्रथम मंत्री कौन थे, तो श्री एस के डे थे। तो ऐसे ऐसे क्वेश्चन बनते हैं फ्रेंड्स एग्जाम में, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं, उन्नीस सौ बावन में केंद्र द्वारा प्रारंभ सामुदायिक विकास कार्यक्रम के लिए तकनीकी सहायता संयुक्त राज्य अमेरिका से प्राप्त हुई। अब ये भी एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि उन्नीस सौ बावन में केंद्र द्वारा प्रारंभ सामुदायिक विकास कार्यक्रम के लिए तकनीकी सहायता किससे प्राप्त हुई? तो संयुक्त राज्य अमेरिका से प्राप्त हुई। नेक्स्ट क्या है? सामुदायिक विकास कार्यक्रम एवं उन्नीस सौ तिरपन में स्थापित राष्ट्रीय प्रसार सेवा की जांच के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया। बलवंत राय मेहता समिति ने गांव में त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की स्थापना की सिफारिश की। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है कि गांव में त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की स्थापना की सिफारिश किसने की थी फ्रेंड्स? तो बलवंत राय मेहता समिति ने। और इन्होंने नहीं क्या हुआ, ये देख सकते हैं कि इसके किस लिए बना था, ये देख सकते हैं इन दोनों के जांच के लिए, यानी सामुदायिक विकास कार्यक्रम जो उन्नीस सौ बावन में आया था, ठीक है, और उन्नीस सौ तिरपन में स्थापित राष्ट्रीय प्रसार सेवा, इन दोनों के जांच के लिए उन्नीस सौ सत्तावन में बलवंत राय मेहता की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया था और इसी का नाम दिया गया बलवंत राय मेहता समिति, ठीक है। तो आपको याद होना चाहिए। और यही जो है गाँव में त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की स्थापना की सिफारिश भी किए थे। ये तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है फ्रेंड्स, बार बार एग्जाम्स में पूछा जाता है, भले ग्रामीण से क्वेश्चन आए चाहे ना आए, नॉर्मल जीके में इसको पूछ लिया जाता है कि गांव में त्रिस्तरीय पंचायत प्रणाली की स्थापना की सिफारिश किसने की थी, तो बलवंत राय मेहता समिति ने, जिसके अध्यक्ष बलवंत राय मेहता खुद थे। और मान लीजिए ये जो समिति कब बनी थी, उन्नीस सौ सत्तावन में बनी थी। किस लिए बनी थी? सामुदायिक विकास कार्यक्रम की जाँच के लिए जो उन्नीस सौ बावन में आया था, और उन्नीस सौ तिरपन जो आया था क्या, राष्ट्रीय प्रसार सेवा, इन दोनों के जाँच के लिए बलवंत राय मेहता समिति उन्नीस सौ सत्तावन में बनी थी, ठीक है। अब आगे देख लेते हैं, भारत में पंचायती राज की सर्वप्रथम स्थापना 2 दिसंबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान में हुई। तो ये भी आपको मालूम है फ्रेंड्स क्वेश्चन, ये भी एग्जाम में पूछे जाते हैं, एसएससी में पूछे जाते हैं, रेलवे में पूछे जाते हैं क्वेश्चन कि भारत में पंचायती राज की स्थापना सर्वप्रथम कब हुई थी और किस राज्य में हुई थी। तो भारत में पंचायती राज की स्थापना सर्वप्रथम 2 दिसंबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान राज्य में हुई थी। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने राजस्थान के नागौर जिले में पंचायती राज का उद्घाटन करके ग्रामीण विकास के प्रथम चरण की शुरुआत किया। पंचायती राज की स्थापना करने वाला देश का दूसरा राज्य आंध्र प्रदेश है। यानी पंचायती राज पहली बार कहाँ आया था, तो राजस्थान में, और दूसरा कहाँ, आंध्र प्रदेश में। और राजस्थान का कौन सा जिला है, कभी कभी जिला का नाम देता है ऑप्शन में तो आप कंफ्यूज हो जाते हैं, तो नागौर, नागौर जिला में इसकी स्थापना हुई थी फ्रेंड्स, ठीक है। इसका डिटेल जाने के लिए आप संविधान वगैरह पढ़ेंगे, उसमें आपको डिटेल आसानी से मिल जाएगा। संविधान की वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड कर रखा है, वहाँ पर आप देख सकते हैं, ठीक है। अब आगे आते हैं, केंद्र सरकार ने दिसंबर 1977 में अशोक मेहता की अध्यक्षता में तेरह सदस्यीय पंचायत राज समिति का गठन किया। सन 1978 में प्रस्तुत की गई अपनी रिपोर्ट में अशोक मेहता समिति ने द्विस्तरीय पंचायत व्यवस्था, प्रथम स्तर जिला, द्वितीय स्तर मंडल की स्थापना की सिफारिश की तथा पंचायतों का कार्यकाल नौ वर्ष के लिए किए किए जाने का सुझाव दिया। यानी जो बलवंत राय मेहता समिति थी वो त्रिस्तरीय पंचायत की सिफारिश की थी, और जो ये आपका कौन सा है, ये अशोक मेहता समिति द्विस्तरीय पंचायत के लिए सिफारिश की, ठीक है। कब हुआ था ये देख सकते हैं, उन्नीस सौ सतहत्तर में अशोक मेहता की अध्यक्षता में तेरह सदस्यीय पंचायत समिति का गठन किया गया, तो ठीक है।
केंद्र सरकार के द्वारा। यानी कि दिसंबर 1977 में क्या हुआ था, अशोक मेहता समिति का गठन हुआ था, जिसमें तेरह सदस्य थे। और आप देख सकते हैं बलवंत राय मेहता समिति का गठन कब हुआ था, तो ये उन्नीस सौ सत्तावन में हुआ था। और उसके जस्ट 20 साल बाद क्या हुआ था, अशोक मेहता समिति का गठन हुआ था, ठीक है। और उन्नीस सौ अठहत्तर में क्या हुआ था, प्रस्तुत की गई अपनी रिपोर्ट में अशोक मेहता समिति ने द्विस्तरीय पंचायत व्यवस्था के लिए स्थापना की सिफारिश की। यानी कौन कौन से होते हैं द्विस्तरीय पंचायत व्यवस्था में, प्रथम स्तर पर जिला होता है, द्वितीय स्तर पे मंडल होता है, ठीक है। और पंचायतों का कार्यकाल नौ वर्ष के लिए किए जाने का सुझाव दिया। तो ये भी पूछ लेता है कि द्विस्तरीय पंचायत व्यवस्था की सिफारिश किस समिति ने की थी, तो अशोक मेहता समिति ने की थी, ठीक है। और द्विस्तरीय पंचायत व्यवस्था में कौन कौन सी व्यवस्था होते हैं, तो प्रथम स्तर पर जिला होता है, दूसरे स्तर पर मंडल होता है। और यही पूछ लेता है कि पंचायतों का कार्यकाल नौ वर्ष के जाने के लिए सुझाव किसने दिया, तो यहाँ भी आंसर आपका क्या हो जाएगा, अशोक मेहता समिति ने, ठीक है फ्रेंड्स। आप बस डेली हमारे साथ बने रहेंगे, आपका प्रिपरेशन बिल्कुल आसानी से हो जाएगा फ्रेंड्स, मैं आपसे यही कहूँगा। अब देखते हैं, अशोक मेहता समिति ने पंचायतों के चुनाव में राजनीतिक दलों द्वारा खुले रूप से अपने चुनाव चिन्ह के आधार पर भाग लेने का सुझाव दिया। यानी कि क्या होता है, आप अपने अकॉर्डिंग अपना चुनाव चिन्ह चुन सकते हैं। तो अशोक मेहता समिति ने पंचायतों के चुनाव में राजनीतिक दलों द्वारा खुले रूप से अपने चुनाव चिन्ह के आधार पर भाग लेने का सुझाव दिया। नेक्स्ट, सत्ता का विकेंद्रीकरण कर उसे संस्थागत रूप प्रदान करने की सिफारिश सर्वप्रथम अशोक मेहता समिति ने किया थी। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है फ्रेंड्स, सत्ता का विकेंद्रीकरण कर उसे संस्थागत रूप प्रदान करने की सिफारिश सर्वप्रथम किस समिति ने की, तो अशोक मेहता समिति ने की, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, राष्ट्रीय विकास परिषद एनडीसी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल द्वारा 12 जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को पंचायती राज की त्रिस्तरीय प्रणाली, जिसका सिफारिश बलवंत राय मेहता समिति ने की थी, को स्वीकार किया। यानी कि राष्ट्रीय विकास परिषद द्वारा किसको स्वीकार किया गया, त्रिस्तरीय पंचायत समिति को, जिसकी सिफारिश किसने की थी, बलवंत राय मेहता समिति ने, ना कि अशोक मेहता समिति ने, ठीक है। तो उन्नीस सौ अंठावन में इसको स्वीकार कर लिया था कब, बारह जनवरी उन्नीस सौ अंठावन को। अब देख लेते हैं, पंचायती राज संस्थाओं को मजबूत करने हेतु केंद्र सरकार सरकार द्वारा उन्नीस सौ पचासी में जी के वी राव समिति तथा उन्नीस सौ छियासी में एल एम सिंघवी समिति का गठन किया गया। यानी कि पंचायती राज संस्था को और मजबूत करने के लिए, मान लीजिए पैसे जितने थे उसको मजबूत करने के लिए क्या हुआ, केंद्र सरकार द्वारा उन्नीस सौ पचासी में जी के वी राव समिति और उन्नीस सौ छियासी में एल एम सिंघवी समिति का गठन किया गया, ठीक है फ्रेंड्स। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ पचासी में किस समिति का गठन हुआ था, या फिर ऐसे पूछ सकता है जी के वी राव समिति का गठन कब हुआ था, उन्नीस सौ पचासी में हुआ था, और एल एम सिंघवी समिति का गठन कब हुआ था, तो उन्नीस सौ छियासी में हुआ था, ठीक है फ्रेंड्स। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। अब देखते हैं नेक्स्ट, राव समिति ने चार स्तरीय पंचायत राज प्रणाली क्रमशः राज्य विकास परिषद, जिला परिषद, पंचायत समिति, मंडल पंचायत तथा Gram_Sabha की स्थापना की सिफारिश की। तो देख सकते हैं आप, राव समिति ने चार स्तरीय पंचायत राज प्रणाली क्रमशः राज्य विकास परिषद, जिला परिषद, पंचायत समिति, मंडल पंचायत तथा Gram_Sabha की स्थापना की सिफारिश की। राव समिति यहाँ नाम नहीं दिया, कौन से राव हैं ये, तो हो सकता है बलवंत राय मेहता ही हो। देख लेते हैं, ये राय है फ्रेंड्स, राव अलग है, ठीक है, बलवंत राय मेहता है, और यहाँ पे केवल राव लिखा हुआ है तो ये राव मेहता समिति अलग है। डॉक्टर डॉक्टर लक्ष्मी मल सिंघवी समिति ने पंचायतों को सक्षम बनाने हेतु गांवों के पुनर्गठन तथा पंचायतों को और अधिक वित्तीय संसाधन उपलब्ध कराने की सिफारिश की। अब ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, इसलिए देखिए ब्लैक क्या हुआ है, अंडरलाइन इसको क्या डार्क किया गया है कि पंचायतों को सक्षम बनाने बनाने हेतु गांवों के पुनर्गठन तथा पंचायतों को और अधिक वित्तीय संसाधन उपलब्ध कराने की सिफारिश किस समिति ने की थी? तो क्या हो जाएगा, डॉक्टर लक्ष्मीमल सिंघवी समिति ने। 1988 में गठित पीके थुंगन समिति। अब यहाँ से ये क्वेश्चन बनता है कि पीके थुंगन समिति की गठन कब हुआ था? तो पीके थुंगन समिति का गठन 1988 में हुआ था, ठीक है। तो 1988 में गठित पीके थुंगन समिति ने पंचायती संस्थाओं को संवैधानिक स्तर प्रदान किए जाने की सिफारिश की। अब ये क्वेश्चन एक और बन गया कि पंचायती संस्थाओं को संवैधानिक स्तर प्रदान किए जाने की सिफारिश किस समिति ने की? तो पीके थुंगन समिति ने, ठीक है। पंचायती संस्थाओं को संवैधानिक स्तर प्रदान किए जाने की सिफारिश किसने की? पीके थुंगन समिति ने, जिसका गठन कब हुआ था? 1988 में। इस समिति की सिफारिश पर राजीव गांधी के कार्यकाल में उन्नीस सौ नवासी में पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने के लिए चौंसठवां संविधान संशोधन विधेयक संसद में प्रस्तुत किया गया, परंतु विधेयक पारित नहीं हो सका। तो यहाँ पे क्या कहा जा रहा है फ्रेंड्स कि इस समिति का जो सिफारिश था इसको पूरा करने के लिए क्या हुआ, राजीव गांधी कार्यकाल में उन्नीस सौ नवासी में पंचायतों को संवैधानिक दर्जा प्रदान करने के लिए चौंसठवां संविधान संशोधन विधेयक संसद में प्रस्तुत तो किया गया, पर क्या हुआ, यह विधेयक पारित नहीं हो सका। यानी कुछ लोगों ने वोटिंग नहीं किया होगा, इस पर रोक लगा दिया होगा, ठीक है। कुछ लोग इसके खिलाफ रहे होंगे, जैसे अधिक लोग खिलाफ रहे होंगे, कम लोग इसके फेवर में रहे होंगे, इसलिए यह पारित नहीं हो पाया। क्योंकि आप जानते हैं क्या होता है, विधेयक जो पा, पास कराना पारित कराना होता है तो वहाँ वोटिंग कराया जाता है। तो जो वोटिंग वाले होंगे, मैक्सिमम वोटिंग वाले इनके खिलाफ होंगे मैक्सिमम वोटर, और जो कम वाले होंगे मिनिमम वाले वो इनके साथ होंगे, इसलिए क्या हुआ, यह पारित नहीं हो पाया। नेक्स्ट देख लेते हैं, पंचायतों में महिलाओं के लिए आरक्षण की सिफारिश सर्वप्रथम जीवी के राव समिति ने की थी। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स। पंचायतों में महिलाओं के लिए आरक्षण की सिफारिश सर्वप्रथम किसने किया था? तो जीवी के राव समिति ने की था। जीवी के राव समिति एक और सिफारिश किए थे, क्या कि देखिए राव समिति यहाँ भी आ गया, यानी राव जीवी के राव की बात हो रहा है। और जीवी के राव समिति देखिए क्या क्या किए थे, पंचायती राज संस्था को मजबूत करने हेतु केंद्र सरकार द्वारा उन्नीस सौ पचासी में जी के वी राव समिति तथा उन्नीस सौ छियासी में एल एम सिंघवी समिति का गठन किया गया। जी के वी राव और ये जी वी के राव फ्रेंड्स ये अलग हो जा रहा है, ठीक है। हमको लगता है कुछ मिसप्रिंट होगा, जी वी के जी के वी एक ही होगा, दो नहीं हो सकता हमको लगता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं, गाँवों के संबंध में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान सभा में कहा था, ये गांव प्रजातंत्र के विध्वंस एवं पतन के कारण है, ये गांव नहीं स्थानीय स्वार्थ के केंद्र हैं, अज्ञानता, संकुचित मानसिकता और सांप्रदायिकता के आगार हैं। मुझे प्रसन्नता है कि संविधान के प्रारूप ने गाँवों का बहिष्कार कर दिया और व्यक्ति को इनकी इकाई माना है, ठीक है। तो ये किसका कथन है फ्रेंड्स? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का। गांव के संबंध में डॉक्टर भीमराव क्या कथन है जो संविधान सभा में कहे थे, देख लेते हैं। तो ये गांव प्रजातंत्र के विध्वंस एवं पतन के कारण है, ये गांव नहीं स्थानीय स्वार्थ के केंद्र हैं, अज्ञानता, संकुचित मानसिकता और सांप्रदायिकता के आगार है। मुझे प्रसन्नता है कि संविधान के प्रारूप ने गाँवों का बहिष्कार कर दिया है और व्यक्ति को इसकी इकाई माना है। अब नेक्स्ट देखते क्या है, नाथूराम मिर्धा समिति की सिफारिश पर संसद द्वारा पारित तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे से पंचायतों को संवैधानिक स्थिति प्रदान की गई। अब यहाँ से ये एक क्वेश्चन बन जाता है फ्रेंड्स कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम कब पारित हुआ था? तो उन्नीस में, ठीक है। यानी तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ था? तो उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है। अब संसद द्वारा पारित तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे से पंचायतों को संवैधानिक स्थिति किसके सिफारिश पर प्रदान की गई? तो उस पंचायतों को संवैधानिक स्थिति प्रदान की गई थी नाथूराम मिर्धा समिति की सिफारिश पर, ठीक है। अब क्या इसके आगे, इस संशोधन अधिनियम के द्वारा संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची तथा कुल उनतीस नए विषय सम्मिलित किए गए। यानी इसी संशोधन में जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ तिरानवे वाला, इसी संशोधन अधिनियम के द्वारा क्या हुआ था, संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची तथा कुल उनतीस नए विषय सम्मिलित किए गए। आगे क्या है, पश्चिमी बंगाल भारत का एकमात्र राज्य है जहां पर चार स्तरीय पंचायत व्यवस्था है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गया फ्रेंड्स कि ये इकलौता राज्य है भारत का जहां पे चार स्तरीय पंचायत व्यवस्था। कौन है वो राज्य? पश्चिम बंगाल, ठीक है। अब देख लेते हैं, गांवों के विकास से संबंधित बीस सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत उन्नीस सौ पचहत्तर में की गई। इसमें उन्नीस सौ बयासी तथा उन्नीस सौ छियासी में संशोधन किए गए, ठीक है। तो गांवों के विकास संबंधित कितने कार्य, कितने सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत की गई थी? तो बीस सूत्री कार्यक्रम की शुरुआत कब की गई थी? उन्नीस सौ पचहत्तर में की गई थी। और इसमें संशोधन कब कब हुए? उन्नीस सौ बयासी में और उन्नीस सौ छियासी में, यानी सात साल बाद, फिर उसके चार साल बाद, ठीक है। तो अब यहाँ आज का फ्रेंड्स टॉपिक कंप्लीट हो गया। आज का टॉपिक थोड़ा अच्छा था, इंटरेस्टिंग था, थोड़ा बड़ा था। अभी तक हम लोग क्या पढ़े थे? उत्तर प्रदेश में Gram Panchayat. अब ये आज का टॉपिक था भारत में ग्राम पंचायत। ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक था फ्रेंड्स, ये किसी अदर एग्जाम में भी पूछा सकता है लेखपाल के साथ साथ, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे हैं जो संविधान से रिलेटेड क्वेश्चन है, ठीक है। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। फ्रेंड्स आपसे यही कहूँगा, आप, अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, अधिक से अधिक शेयर करें। और अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, पहली बार विजिट किए तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसके साथ साथ बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको लगातार नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप मेरा वीडियो सबसे पहले देख सकें। और फ्रेंड्स रही बात इसकी पीडीएफ की, तो मैं ऑलरेडी बता ही चुका हूँ, UP Lekhpal Exam 2021 नाम से मैं एक WhatsApp Group ऑलरेडी बना चुका हूँ, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ आप ज्वाइन कर लेंगे ग्रुप अगर, तो आपको वहाँ पर पीडीएफ आपको मिल जाएगा दो तीन घंटे के भीतर, ठीक है। और अगर आप ज्वाइन कर लिए तो आपको वहीं आसानी से मिल जाएगा। और फ्रेंड्स अभी तक अगर आपने हमको फेसबुक, इंस्टा फिर ट्विटर फॉलो नहीं किया है तो वहाँ भी फॉलो कर ले, क्योंकि अगर आपको कोई पर्सनल क्वेरी है तो मैं ग्रुप में क्या है चैट ऑफ रखता हूँ हमेशा, कि ज़्यादा पॉलिटिकल इशू ना हो, आपस में झगड़ा ना हो, इसलिए वहाँ चैट में ऑफ रखता हूँ। तो अगर आपको मुझसे बात करना है, अगर आप मुझसे डीएम करके बात करना चाहते हैं फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर पर, तो आपको फॉलो करना होगा, क्योंकि बिना बिना फॉलो के अगर आप डीएम करेंगे तो क्या होता है, बहुत सारे मैसेज पड़ रहते हैं तो स्पैम बन जाते हैं, स्पैम चले जाते हैं, तो मैं आप लोग का मैसेज नहीं देख पाता हूँ। तो फ्रेंड्स आपसे इसलिए कहता हूँ आप आप लोग फॉलो करने के बाद ही मुझे मैसेज करें, चाहे फेसबुक करें, चाहे इंस्टा पे, ट्विटर पर, कहीं भी करें, लेकिन फॉलो करने के बाद ही करें। इन सभी का लिंक भी आपको फ्रेंड्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फेसबुक का, इंस्टा का, ट्विटर का, सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। वहाँ से आप फॉलो करके मुझे डीएम कर सकते हैं अगर कोई पर्सनल क्वेरी है तो। बस थैंक यू फ्रेंड्स।